Right. So hello everyone, once again I welcome all of you in Gateway Classes. Uh, तो AKTU BTech first year के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रीवियस video lecture में हमने एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट किया था एज पर new syllabus 2022-23, जो अभी आपका नया Syllabus बीटेक फर्स्ट ईयर के लिए, अ, रिफॉर्म हुआ है, कुछ चेंजेस हुए हैं, उसी के हिसाब से ये सब्जेक्ट हमने स्टार्ट किया था। सब्जेक्ट का नाम है you know fundamentals of mechanical engineering, है ना। इसके पहले ये सब्जेक्ट चलता था fundamentals of mechanical engineering and mechatronics के नाम से, और वो के सीरीज आपकी चल रही थी, और के सीरीज आपकी फिलहाल बंद हो चुकी है और अब आ चुकी है आपकी बी सीरीज, बॉम्बे सीरीज आ चुकी है, है ना, बॉम्बे सीरीज, है ना। इसका जो सब्जेक्ट कोड रहने वाला है that is B M E one zero one और B M E two zero one, yes और no. And my dear students, previous, uh, video में मैंने आप लोगों से, uh, you know previous video में मैंने बच्चों से पूछा था कि और कौन-कौन से सब्जेक्ट की आपको सबसे ज़्यादा नीड नज़र आ रही है, तो बच्चों ने बहुत सारे सब्जेक्ट के नाम कमेंट बॉक्स में लिखे थे, लेकिन एक सब्जेक्ट ऐसा था जिसकी सबसे ज़्यादा कमेंट्स थे, सबसे ज़्यादा बच्चे उसकी you know demand कर रहे थे, तो बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है और उसी को, है ना, हम स्टार्ट करने वाले हैं, लॉन्च करने वाले हैं संडे को, है ना। तो संडे को उसकी अपलोडिंग जो है स्टार्ट हो जाएगी। चलिए, तो इसका जो हमारा यूनिट नंबर 2 है, यूनिट नंबर 2 का हमारा एक लेक्चर हो चुका है, फर्स्ट लेक्चर हो चुका है। तो फर्स्ट लेक्चर में कौन-कौन से टॉपिक्स हम लोग पढ़ चुके हैं, एक बार उसको हम रिकैप कर लेते हैं, उसको रिव्यू को देख लेते हैं, इसका क्या मतलब, अ, you know कौन-कौन से टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं ताकि हमारी एक कनेक्टिविटी बनी रहे। तो ये हमारा लेक्चर नंबर 1 था जिसके अंदर हम लोग देख चुके हैं, अ, डेफिनेशन ऑफ इंजन, इंजन की डेफिनेशन क्या होती है, तो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए, इंजन को हमने डिफाइन किया था कि इंजन एक ऐसी डिवाइस होती है जो एनर्जी की एक फॉर्म को दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट करती है। एग्जाम्पल दिया था मैंने, जैसे आपका you know, petrol, petrol engine होते हैं, डीजल इंजन होते हैं, है ना, आ, आ, कोई भी गैस इंजन होता है, मतलब जिसमें diesel fuel, diesel as a fuel, petrol as a fuel चलता है, तो उसके अंदर हो क्या रहा होता है, जब फ्यूल जलता है तो उसकी, आ, फ्यूल की केमिकल एनर्जी थर्मल एनर्जी में ही कन्वर्ट होती है, यानी हीट प्रोड्यूस होती है, और वो थर्मल एनर्जी फिर मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। तो बेसिकली इंजन कर क्या रहा है, एनर्जी की एक फॉर्म को दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा है, और उस एनर्जी का फर्दर हम यूटिलाइज करते हैं अपनी गाड़ियों को चलाने में, ठीक है। और मैंने बताया था आपको कि इंजन जो होता है उसके दो मेन कैटेगरी होती है, internal combustion engine and external combustion engine. इस एनिमेशन के माध्यम से हमने समझा था you know IC engine क्या होता है, नाम से पता लग जाता है, इंटरनल, जब, अ, इंजन के अंदर, सिलेंडर के अंदर कंबशन हो रहा होता है तो उसको हम इंटरनल कंबशन इंजन के नाम से जानते हैं। Then मैंने बताया था आपको एक्सटर्नल कंबशन इंजन, इस डायग्राम के माध्यम से बताया था कि भाई एक्सटर्नल कंबशन इंजन जो है काफी बड़ा होता है। स्टीम पावर प्लांट का एग्जाम्पल मैंने दिया था, इसके अंदर बॉयलर होता है, टरबाइन होता है, कंडेंसर होता है और पंप होता है। तो बहुत बहुत बड़े you know auxiliary, एपरेटस इसके अंदर होते हैं। इसी हिसाब से फिर हमने you know difference को देखा था, what are the differences between IC engine and EC engine. Internal और एक्सटर्नल कंबशन इंजन में डिफरेंस क्या होता है। इंटरनल में, इंटरनली you know engine के अंदर कंबशन होता है फ्यूल का, और एक्सटर्नल कंबशन इंजन में इंजन के बाहर होता है, आउटसाइड द इंजन कंबशन होता है। ये सारे डिफरेंस हमने बहुत ही अच्छे से समझने का प्रयास किया था। Then we have already discussed you know advantages and disadvantages of IC engine. IC engine के एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस भी हम ऑलरेडी देख चुके हैं in previous lecture, in lecture number one. I hope आप सभी ने लेक्चर नंबर वन को एंजॉय किया होगा। Now in this lecture, in lecture number two, we are going to discuss classification of IC engine. IC engine को क्लासिफाई करेंगे, Syllabus में ये लिखा हुआ है आपके। Then what are the main components of IC engine? IC engine के मेन कंपोनेंट्स कौन-कौन से होते हैं। Then TDC and BDC in IC engine. Last time ये पूछा गया था आपसे टीडीसी बीडीसी क्या होता है, तो इनकी फुल फॉर्म देखेंगे और समझेंगे इसको डायग्राम की हेल्प से, है ना। Bore, swept volume and clearance volume क्या होता है। Then we will discuss you know compression ratio in an IC engine. Compression ratio का मतलब क्या होता है, एक एक चीज को समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ आईसी इंजन, कि भाई आईसी इंजन को आप कैसे क्लासिफाई कर सकते हो, है ना, कौन-कौन से क्राइटेरियाज होते हैं। देखो भाई, किसी भी चीज को क्लासिफाई करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं मानूं, मैं समझूं कि आपकी क्लास में हंड्रेड स्टूडेंट्स हैं, मैं मान के चल रहा हूं एक एग्जांपल कि आपकी क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं, हंड्रेड स्टूडेंट्स हैं, और आपको क्लासिफाई करना है, तो मेरे पास बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। जैसे कि भाई मैं मानता हूं कि आपका मान लो कोई क्लास टेस्ट हुआ, सेशनल एग्जाम हुआ, पीयूटी हुआ, व्हाटएवर जो भी आपका कोई एग्जाम हुआ, उसमें आपके कितने परसेंटेज मार्क्स आए। मैंने बोला कि 90 टू 100% मार्क्स एक कैटेगरी है, 80 टू 90 दूसरी कैटेगरी है, है ना। इसी तरह से बहुत सारी कैटेगरी हम बना सकते हैं on the basis of percentage of marks obtained in particular exam, yes और नो। दूसरा तरीका, एक तो ये तरीका हो गया, और मैं कैसे क्लासिफाई कर सकता हूं। दूसरा क्लासिफिकेशन तरीका हो सकता है कि भाई आपकी जो क्लास के अंदर जो अटेंडेंस की परसेंटेज है, है ना, जैसे आप लोग जबरदस्ती क्लास में बैठते हो ना 75% परसेंटेज को मेंटेन करने के लिए, कई बार लेक्चर में जाने का मन नहीं होता है, कुछ समझ में आ नहीं रहा होता है, लेकिन फिर भी हम लोग अटेंडेंस के लिए बैठते हैं। तो अटेंडेंस का एक क्राइटेरिया हो सकता है, जैसे 80 टू 90% अटेंडेंस है किसी की, होती नहीं है वैसे, 80 टू 90% अटेंडेंस है तो वो एक कैटेगरी होगी, 70 टू 80 वाली दूसरी कैटेगरी होगी, है ना, 50 टू 60 वाली एक कैटेगरी होगी। तो अटेंडेंस का एक दूसरा क्राइटेरिया हो गया। इसके अलावा और भी बहुत सारे कैटेगरी आप you know बहुत सारे बेसिस ले सकते हैं जिसके हिसाब से आप अपने आप को क्लासिफाई कर सकते हैं। उसी तरह से हम इंजन को क्लासिफाई करने के भी बहुत सारे तरीके होते हैं। जैसे first one is on the basis of strokes used. अब ये स्ट्रोक क्या होता है चिंता नहीं करना, अभी पूरा आपको बताया जाएगा स्ट्रोक क्या होता है। आपने सुना होगा ना two stroke engine, four, four stroke engine. तो जब इंजन की एक साइकिल टू स्ट्रोक में कंप्लीट होती है, इंजन की जब एक साइकिल टू स्ट्रोक में कंप्लीट होती है तो हम उसको टू स्ट्रोक साइकिल इंजन कहते हैं, है ना। अगर इंजन की एक साइकिल you know four stroke में कंप्लीट होती है तो उसको हम फोर स्ट्रोक इंजन के नाम से जानते हैं। तो यहां पर हमने you know number of strokes के हिसाब से इंजन को क्लासिफाई कर लिया। नेक्स्ट है दूसरा ऑन द बेसिस, अच्छा टू स्ट्रोक फोर स्ट्रोक क्या होता है इसकी चिंता नहीं करनी है, तो डिटेल में अब आगे आए, बाद में पढ़ेंगे हम लोग अभी। On the basis of cycle used, देखो <clears throat> सॉरी, कोई भी इंजन जब होता है, कोई भी इंजन किसी ना किसी साइकिल पे वर्क करता है, किसी ना किसी साइकिल पे वर्क करता है। अगर कोई इंजन ऑटो साइकिल पे वर्क कर रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, ऑटो साइकिल इंजन बोलेंगे। ऑटो एक साइंटिस्ट का नाम है। इसी तरह से कोई भी इंजन अगर डीजल साइकिल पे वर्क कर रहा है तो उसको हम डीजल साइकिल इंजन बोलते हैं। अगर कोई इंजन डुअल साइकिल पे काम करता है तो हम उसको बोलते हैं डुअल साइकिल इंजन, यानी अलग-अलग साइकिल के हिसाब से हम इंजन को क्लासिफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन है, you know on the basis of, on the basis of you know types of fuel used, कि भाई किस इंजन में कौन सा फ्यूल यूज होता है। अगर मान लीजिए उसके अंदर पेट्रोल यूज होता है एज ए फ्यूल तो हम उसको बोलेंगे पेट्रोल इंजन, डीजल यूज होता है तो उसको बोलेंगे डीजल इंजन, और अगर कोई गैस यूज होती है तो उसको बोलेंगे gas engine. That is the another basis. Next है classification fourth, on the basis of types of ignition method, कि भाई <clears throat> फ्यूल को जो इग्नाइट कराते हैं इंजन के अंदर वो मेथड कौन सा है। जैसे स्पार्क इग्निशन, नाम याद रखना एसआई, स्पार्क इग्निशन देखा होगा आपने, जो पेट्रोल इंजन होते हैं उसमें एक स्पार्क प्लग लगा रहता है, है ना, क्या लगा रहता है, स्पार्क प्लग। तो जब हम इंजन के अंदर, अ, यू नो इग्निशन अगर हम स्पार्क प्लग की हेल्प से कर रहे हैं ना तो उसको बोलते हैं spark ignition engine. External source होता है इसके अंदर स्पार्क करने के लिए। नेक्स्ट है आपका कंप्रेशन इग्निशन इंजन। जो आपके डीजल इंजन होते हैं उनको हम कंप्रेशन इग्निशन इंजन के नाम से जानते हैं। ये सेल्फ इग्निशन भी कहते हैं इसको, क्योंकि इसमें इग्निशन अपने आप होता है, है ना, इतना ज्यादा कंप्रेस कर देते हैं कि इंजन के अंदर अपने आप आग लग जाती है। तो पूरा डिटेल में आएगा, एस आई सी आई सब डिटेल में आने वाला है। फिलहाल तो हम जस्ट क्या पढ़ रहे हैं, क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें, नेक्स्ट है classification on the basis of, on the basis of types of cooling, uh, you know system used, कि कौन सा कूलिंग सिस्टम यूज हो रहा है, कौन सा कूलिंग सिस्टम यूज हो रहा है, है ना। भाई हीट, हीट प्रोड्यूस होती है ना इंजन के अंदर, तो उसको डिसिपेट करने के लिए हम कूलिंग मीडियम यूज करते हैं। अगर कूलिंग मीडियम क्या है, एयर है, अगर air as a cooling medium हम यूज कर रहे हैं इंजन को ठंडा करने के लिए तो उसको बोला जाता है एयर कोल्ड इंजन। अगर हम water as a, uh, you know medium use कर रहे हैं, water as a cooling medium use कर रहे हैं, इंजन को ठंडा करने के लिए हम वाटर का यूज कर रहे हैं, तो वाटर कूल्ड इंजन के नाम से हम उनको जानते हैं।
नेक्स्ट है आपका last one is you know on the basis, uh, types of different position of cylinder, है ना, कि भाई, uh, यू नो सिलेंडर के अंदर जो पिस्टन मूव कर रहा होता है तो पिस्टन की पोजीशन कैसी है, पिस्टन की पोजीशन कैसी है। अगर पिस्टन की पोजीशन कैसी है, हॉरिजॉन्टल है, तो उसको बोलेंगे हम हॉरिजॉन्टल सिलेंडर इंजन। अगर उसकी पोजीशन वर्टिकल है, ये उसकी सि-, सिलेंडर की पोजीशन अगर वर्टिकल है तो बोलेंगे वर्टिकल सिलेंडर इंजन। अगर उसकी पोजीशन कैसी है, इंक्लाइंड है, इस तरह से, है ना, इस तरह से इंक्लाइंड है, वी शेप में है, तो उसको बोला जाएगा इंक्लाइंड सिलेंडर इंजन। सिलेंडर की पोजीशन कैसी है, ठीक है ना। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस एनिमेशन के माध्यम से, है ना। यहाँ पर आप देखेंगे ये पिस्टन है, सिलेंडर है, है ना। पिस्टन, पिस्टन सिलेंडर के अंदर क्या करता है, रेसिप्रोकेट करता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ना तो ये इस तरह से मूव कर रहा है, हॉरिजॉन्टल। सिलेंडर की पोजीशन कैसी है, हॉरिजॉन्टल, तो ये हॉरिजॉन्टल सिलेंडर इंजन हो जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे ये कैसी है, वर्टिकल है, और यहाँ पर ये वी शेप में है, है ना, वी शेप में, इंक्लाइंड, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और इंक्लाइंड, है ना। तो बहुत सारे व्हीकल्स ऐसे होते हैं जिसमें इंजन की पोजीशन, जो सिलेंडर होता है, सिलेंडर की पोजीशन वर्टिकल होती है, किसी में हॉरिजॉन्टल होती है और किसी में यू नो इंक्लाइंड होती है। तो आप कौन सा व्हीकल चलाते हैं, आपके पास स्कूटी है, बाइक है, कार है, आप गूगल पे सर्च करना कि आपकी जो भी मॉडल है उसमें यू नो वर्टिकल सिलेंडर है या फिर हॉरिजॉन्टल सिलेंडर है या फिर इंक्लाइंड है, तो आप चेक कर सकते हैं अपने गूगल करके, पता लग जाएगा आपको। अब यहाँ पर आप देखेंगे नेक्स्ट है main components of IC engine. यहाँ से भी AKTU में क्वेश्चन पूछे गए हैं ना, लास्ट टाइम यहाँ से भी पूछा गया क्वेश्चन पूछा गया था, write down the name of I think 4 या 5 कंपोनेंट्स के नाम आपसे पूछे गए थे। Write down the name of, uh, 4 components of IC engine. 2 number में क्वेश्चन आया था, शॉर्ट क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, uh, एक second, insufficient memory, insufficient memory, please clean up. ओहो चलो क्लीन अप कर देते हैं इसको, एक सेकंड रुकना पड़ेगा आपको, एक सेकंड रुकेंगे, हम्म, एक सेकंड रुकेंगे, यस, देखते हैं चल पाता है क्या, कि नहीं चला, चेंज, यस चल गया, डन, है ना। तो ये आप देख सकते हैं इस एनिमेशन के अंदर, यू नो, अ, ये main components of IC engine है। ये पहले हम डायग्राम दिखाता हूँ, उसके बाद फिर से वापस आएँगे, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सिलेंडर है, सिलेंडर के अंदर ये पिस्टन है, पिस्टन ऐसे ऐसे क्या कर रहे हैं, रेसिप्रोकेट कर रहे हैं। पिस्टन क्या कर रहे हैं, इस तरह से रेसिप्रोकेट कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, ये वाला डायग्राम आप देखेंगे एक बार यहाँ पे, दिस डायग्राम, है ना। तो वो डायग्राम तो जस्ट क्या है आपको समझाने के लिए, ताकि आपको फील आए कि हाँ इंजन जो है वो किस तरह से वर्क करता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये देखिए इसके कंपोनेंट्स, एक बार मैं फिर से वापस दिखाऊँगा आपको तब समझ में आएगा, अभी तो आपको कुछ समझ आया नहीं होगा उसमें। देखो भाई, एक होता है सिलेंडर, है ना, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक सिलेंडर है, दिस वन, और इस सिलेंडर के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक पिस्टन है, है ना, यहाँ पर लाइन से आप देख पा रहे होंगे ये एक पिस्टन है, राइट। और ये पिस्टन क्या करेगा, सिलेंडर के अंदर ऐसे ऐसे रेसिप्रोकेट करता रहता है, जैसे कि आप अभी देख रहे थे, है ना, यहाँ पे, यहाँ पर आप देख रहे थे अभी, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पिस्टन है गोल गोल देख रहे हैं ये इस तरह से पिस्टन, ये पिस्टन सिलेंडर के अंदर, यहाँ सिलेंडर दिखाया नहीं गया आपको, है ना, सिलेंडर इसके बाहर होगा ना, अंदर से दिखाने के लिए आपको इस तरह से है ये। तो पिस्टन सिलेंडर के अंदर क्या कर रहा होता है, रेसिप्रोकेट कर रहा होता है, राइट। अब देखना ध्यान से, समझना। तो एक कौन सा कंपोनेंट हो गया आपका, एक हो गया सिलेंडर, दूसरा हो गया क्या, पिस्टन। पिस्टन सिलेंडर के अंदर रेसिप्रोकेट कर रहा होता है। यहां पर आप देखेंगे कि लिखा कनेक्टिंग रॉड, है ना, ये जो रॉड आप देख रहे हैं this is the connecting rod, ये कनेक्टिंग रॉड है। तो नाम से पता लग रहा है कनेक्टिंग रॉड, ये एक ऐसी रॉड है जो दो कंपोनेंट को क्या करती है, कनेक्ट करती है। किसको कनेक्ट करती है, यहां पर आप देखो, यहां पर ये किस, यहां पर जो इसका एक एंड कहां जुड़ा हुआ है, पिस्टन की तरफ है, तो ये, ये पिस्टन को कनेक्ट करती है। और यहां पर आप देखेंगे ये कंपोनेंट है क्रैंक, है ना, ये क्या है, क्रैंक, ये वाली जो आप देख रहे हैं दिस इज दी क्रैंक। तो कनेक्टिंग रॉड कौन से दो कंपोनेंट को कनेक्ट करती है, पिस्टन और क्रैंक को। कनेक्टिंग रॉड पिस्टन और क्रैंक को कनेक्ट करती है। अब यहां पर जब ये कनेक्ट करेगी तो कोई तो ज्वाइंट बनेगा ना यहाँ पे, यहाँ पे तो इसका जो एक एंड है ना कनेक्टिंग रॉड का, कनेक्टिंग रॉड का एक एंड पिस्टन साइड होता है, और यहाँ पर जो एक पिन लगी होती है, है ना, इस पिन के माध्यम से जुड़ी रहती है यहाँ पे, है ना, तो उसको बोला जाता है गजन पिन। क्या बोलते हैं इसको, गजन पिन, क्योंकि ये पिन जो है, ये पिन जो है वो किसकी तरफ है, पिस्टन साइड है, तो इसलिए हम इस पिन को पिस्टन पिन के नाम से भी जानते हैं, है ना। क्या बोलते हैं हम इसको, पिस्टन पिन भी बोलते हैं। अच्छा, इसका दूसरा एंड कहां पे जुड़ा हुआ है, कनेक्ट, अ, क्रैंक के साथ जुड़ा हुआ है। कनेक्टिंग रॉड का दूसरा एंड क्रैंक के साथ जुड़ा हुआ है। तो यहां पर जो पिन लगी हुई है, क्योंकि ये पिन कहां पर है, इस ये वाली जो पिन है ये क्रैंक साइड है, इस क्रैंक है ना ये, तो इसलिए इसको क्या बोला जाता है, क्रैंक पिन बोला जाता है। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, क्रैंक पिन, है ना। तो पिस्टन के साइड जो पिन है दैट इज गजन पिन या पिस्टन पिन, क्रैंक की तरफ जो पिन लगी हुई है that is known as, that is known as crank pin, ठीक है। चलो इसके बाद यहां पर आप देखेंगे ये जो आपका यू नो क्रैंक है, ये जो क्रैंक है, है ना, क्योंकि जब पिस्टन ऐसे ऐसे मूव करेगा तो ये कनेक्टिंग रॉड मूव करेगी, कनेक्टिंग रॉड किससे कनेक्ट है, क्रैंक से, तो क्रैंक मूव करेगी, है ना, क्रैंक ऐसे ऐसे रोटेट करेगी। तो जिस शाफ्ट पे जुड़ी रहती है क्रैंक उसको बोलते हैं क्रैंक शाफ्ट, है ना, क्या बोलते हैं उसको, crank, crank shaft. Crank shaft है ना, जैसे ये क्रैंक है इस तरह से ये क्रैंक हो गई, और ये क्रैंक कहां पर जुड़ी हुई है, ये तो क्रैंक शाफ्ट के ऊपर। तो जब क्रैंक रोटेट करेगी तो क्रैंक शाफ्ट भी क्या करेगी, रोटेट करेगी। अभी दिखाएंगे आपको, इस तरह से ये रोटेट करने लग जाएगी। पिस्टन किसको चलाएगा, कनेक्टिंग रॉड को। कनेक्टिंग रॉड किसको घुमाएगी, क्रैंक को। और क्रैंक किसके ऊपर जुड़ी हुई है, क्रैंक शाफ्ट। तो क्रैंक शाफ्ट क्या करेगी, रोटेट करेगी। और वही तो हम चाहते हैं, क्रैंक शाफ्ट रोटेट कर जाए, है ना। क्रैंक शाफ्ट जब रोटेट कर जाएगी, जैसे क्रैंक शाफ्ट ये रोटेट करेगी तो इंजन की मेन शाफ्ट हम क्रैंक शाफ्ट जोड़ेंगे तो हमारी जो गाड़ी है, जो पहिए हैं वो मूव करने लग जाएंगे। चलो जी, अब हो क्या रहा है इसके अंदर, हो क्या रहा है इसके अंदर, ये क्या बताया था मैंने आपको, यहाँ पर ये सिलेंडर है, इस सिलेंडर के अंदर क्या आएगा, इस सिलेंडर के अंदर आएगा एयर और फ्यूल का मिक्सचर, तभी तो इसमें आग लगेगी।
फ्यूल आएगा इसके अंदर, डीजल आ सकता है, इसके अंदर पेट्रोल आ सकता है और कोई गैस आ सकती है, और वो एयर के साथ मिक्स होगी और उसके अंदर होगा कंबशन, धमाका होगा, उसके अंदर आग लगेगी, वहाँ से एनर्जी रिलीज होगी। उस एनर्जी की वजह से यहाँ पर क्या होगा, उस पर एक प्रेशर आएगा, उस प्रेशर की वजह से इस पिस्टन के ऊपर क्या लगेगा, एक फोर्स लगेगा, तो पिस्टन नीचे जाएगा तेजी से, तो ये कनेक्टिंग रॉड मूव करेगी, तो ये क्रैंक मूव करेगी, तो क्रैंक शाफ्ट रोटेट करेगी, है ना। अब देखते हैं यहाँ पर आग लग कैसे रही है ये। इसके अंदर यहाँ पर मान लो ये कौन सा इंजन है, आ, पेट्रोल इंजन है, है ना। तो पेट्रोल इंजन में क्या लगाता रहता है, कार्बोरेटर होता है कि नहीं, नाम सुना है सभी ने, कार्बोरेटर। एक कार्बोरेटर होता है किस इंजन के अंदर, पेट्रोल इंजन के अंदर। उस कार्बोरेटर में क्या आएगा, जो आप पेट्रोल भरवाते हो अपने टैंक में, गाड़ी के टैंक में जो आप पेट्रोल भरवाते हो, तो वहाँ से तो आएगा पेट्रोल, है ना। कहाँ से आएगा पेट्रोल, पेट्रोल टैंक से, टंकी से, और सराउंडिंग से फिल्टर होके क्या आएगी, एयर आएगी, है ना। क्या आएगी, एयर आएगी। किसके अंदर, कार्बोरेटर के अंदर। तो कार्बोरेटर क्या करेगा, जो आपका फ्यूल टैंक से, जो पेट्रोल का टैंक है वहाँ से पेट्रोल को लिया, सराउंडिंग से एयर को लिया, उनको मिला देगा, उनको मिक्स कर देगा, एक होमोजीनियस मिक्सचर तैयार कर देगा वेपर के फॉर्म में, एक होमोजीनियस मिक्सचर तैयार कर दिया, है ना। अब ये जो होमोजीनियस मिक्सचर तैयार हुआ है, इसको कहाँ पर लेकर आना है, सिलेंडर के अंदर। आग तो सिलेंडर के अंदर लगेगी, है ना, टंकी में थोड़ा, कार्बोरेटर में थोड़ी ना आग लगाओगे, है ना। आग कहाँ लगाओगे, इंजन के अंदर। तो यहाँ से, यहाँ से कार्बोरेटर से इस रास्ते से यहाँ पर आएगा एयर और पेट्रोल का मिक्सचर, है ना, एयर और पेट्रोल का मिक्सचर आएगा, है ना, एयर और पेट्रोल का मिक्सचर आएगा इस रास्ते। इसको बोला जाता है इनलेट मैनिफोल्ड। जिस रास्ते से, जिस पैसेज से, है ना, जिस रास्ते से क्या होता है, एयर पेट्रोल का मिक्सचर सिलेंडर के अंदर आता है, उसको बोलते हैं इनलेट मैनिफोल्ड। अच्छा, यहाँ पर एक वॉल्व लगा हुआ है, यहाँ पर क्या लगा हुआ है, यहाँ पर आप देखेंगे एक वॉल्व लगा हुआ है, इसको बोलते हैं इनलेट वॉल्व। तो ये वॉल्व जब यहाँ से एयर पेट्रोल का मिक्सचर अंदर आएगा तो ये वॉल्व ओपन हो जाएगा। जैसे ये वॉल्व ओपन होगा तो यहाँ से एयर पेट्रोल का मिक्सचर इस सिलेंडर के अंदर भर जाएगा। बोलो यस और नो। और जब ये पिस्टन ऊपर जाएगा तो ये कंप्रेस हो जाएगा, कंप्रेस हो जाएगा तो स्पार्क प्लग लगा हुआ है यहाँ पे, यहाँ से उसको स्पार्क देंगे इस तरह से, और इसके अंदर लग जाएगी आग। इसके अंदर क्या लग जाएगी, आग, यानी कि एनर्जी रिलीज होगी, जिस एनर्जी की वजह से इस पिस्टन के ऊपर एक प्रेशर आएगा तो ये फोर्स आएगा, ये पिस्टन तेजी से नीचे की तरफ जाएगा। फिर आग लगने के बाद जो जली हुई गैसेस हैं, देखते हो आप धुआँ निकलता रहता है साइलेंसर से, तो जो जली हुई गैसेस हैं इसके अंदर वो इस रास्ते से बाहर निकलेंगी। जिस रास्ते से बर्न गैसेस एग्जॉस्ट होती है, बाहर निकलती है, उसको बोलते हैं एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड। क्या बोलते हैं, एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड बोलते हैं। तो यहाँ पर भी एक वॉल्व लगा हुआ है जिसको आप बोलते हो एग्जॉस्ट वॉल्व। क्या बोलते हो इसको, एग्जॉस्ट वॉल्व। तो जैसे ये वॉल्व ओपन होगा तो यहाँ से जो जली हुई गैसेस हैं वो बाहर निकल जाएँगे, ठीक है। इस तरह से फिर क्या होगा, फिर एक साइकिल कंप्लीट हो जाएगी। अब साइकिल क्या होती है, कैसे कंप्लीट होती है, बाद में हम <coughs> डायग्राम में समझाएँगे उसको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर जो इनलेट वॉल्व है इसको शॉर्ट में हम बोल देते हैं आईवी, है ना, इनलेट वॉल्व। और जो एग्जॉस्ट वॉल्व है इसको बोल देते हैं हम you know EV, exhaust valve. तो इस तरह से ये कौन-कौन से कंपोनेंट्स हो गए, एक हो गया इसका मेन कंपोनेंट सिलेंडर, उसके बाद piston, then connecting rod, then you know crank, और इन पिस्टन और क्रैंक को जो कनेक्ट करती है यू नो कनेक्टिंग रॉड, और यहाँ पर हो गई क्रैंक शाफ्ट और inlet manifold, exhaust manifold, inlet valve, exhaust valve और स्पार्क प्लग है यहाँ पे, क्योंकि ये पेट्रोल इंजन है। अगर ये पेट्रोल इंजन नहीं होगा तो स्पार्क प्लग नहीं होगा, डीजल इंजन में स्पार्क प्लग नहीं होता है। चलो, तो ऐसे ऐसे मूव करेगा। अब अल्टीमेटली हो क्या रहा है इसके अंदर, अल्टीमेटली पिस्टन तो रेसिप्रोकेट करता है। भाई एक बात बताओ, पावर कहाँ से मिल रही है? पावर तो तब मिलेगी ना जब आपका यहाँ पर जो एयर और फ्यूल बर्न होगा। एयर और फ्यूल जब बर्न होगा, जब फ्यूल का कंबशन होगा, जब फ्यूल की बर्निंग होगी, तो वहीं से तो मिलेगी पावर। तो यहाँ पर जो पावर मिलती है, जो मोशन मिलती है, पिस्टन के ऊपर मिलती है। पावर यहाँ पे मिल रही है हमको पिस्टन पे, और पिस्टन तो ऐसे ऐसे चल रहा है, तो ये वाली मोशन कौन सी होती है? That is called reciprocating motion. Reciprocating motion. इस मोशन से क्या आप गाड़ी को चला सकते हो? आप गाड़ी चलानी है, आपको पहिए घुमाने हैं गाड़ी के, स्कूटी में, कार में, ये क्या पहिए लगे हुए हैं ना, व्हील्स, तो वहाँ तो आपको रोटरी मोशन चाहिए या आपका रेसिप्रोकेटिंग मोशन से काम चल जाएगा? बोलो, ये वाली मोशन चाहिए गोल गोल, आपको तो पहिए घुमाने हैं ना, तो आपको तो गोल गोल चाहिए। तो यहाँ से जो मिल रही है हमको क्या मिल रही है? रेसिप्रोकेटिंग मोशन मिल रही है। अब इस रेसिप्रोकेटिंग मोशन को रोटरी मोशन में कन्वर्ट करते हैं हम किसके हेल्प से? क्रैंक एंड कनेक्टिंग रॉड की हेल्प से। तो क्रैंक एंड कनेक्टिंग रॉड का मैकेनिज्म क्यों लगाया गया इंजन के अंदर? ताकि रेसिप्रोकेटिंग मोशन को हम, रेसिप्रोकेटिंग मोशन को हम, पिस्टन की जो रेसिप्रोकेटिंग मोशन है उसको हम रोटरी मोशन में कन्वर्ट कर सकें, है ना। इसलिए क्या लगाया गया यहाँ पर? क्रैंक एंड कनेक्टिंग रॉड का मैकेनिज्म लगाया गया। अब आप एक बार फिर से इसको देखो, आई होप कि अब इसको आप एंजॉय कर पाओगे, अब आप इसको एंजॉय कर पाओगे। सिलेंडर के अंदर ये पिस्टन है, पिस्टन ऐसे ऐसे रेसिप्रोकेट कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखो ये वॉल्व लगे हुए हैं, यहाँ पर आप देख पा रहे हो, यहाँ पर आप देखो जरा एक बार, यहाँ पर देखो ये, ये क्या है, ये वॉल्व लगे हुए हैं, इनलेट वॉल्व, एग्जॉस्ट वॉल्व, जो ऐसे ऐसे ओपन क्लोज होते रहते हैं, है ना, ऐसे ऐसे ओपन क्लोज। जब इनलेट वॉल्व हो, ओपन होता है तो यहाँ से फ्यूल एयर का मिक्सचर अंदर आ जाता है, जब एग्जॉस्ट वॉल्व होता है तो जली हुई गैसेस एग्जॉस्ट हो जाती हैं, बाहर निकल जाती हैं। ये आप देख रहे हैं पिस्टन है, ये पिस्टन है जो क्या कर रहे हैं, रेसिप्रोकेट कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ये क्या लगी हुई है, ये लगी हुई है क्रैंक, क्या लगी हुई है, क्रैंक। अब ये जो रॉड आप देख रहे हो यहाँ पे ये रॉड है कनेक्टिंग रॉड, ये कनेक्टिंग रॉड इस पिस्टन को और इस क्रैंक को क्या कर रही है, कनेक्ट कर रही है। ये क्रैंक जब रोटेट करेगी तो कौन सी शाफ्ट के ऊपर रोटेट करेगी, ये कौन सी शाफ्ट है, this is known as crank shaft. कौन सी शाफ्ट है, क्रैंक शाफ्ट। बात समझ में आई?
यस, एक बार और फील करो इसको। तो यहाँ पर आप देखो पिस्टन की जो रेसिप्रोकेटिंग मोशन है, पिस्टन की जो रेसिप्रोकेटिंग मोशन है उसको हम क्रैंक एंड कनेक्टिंग रॉड की हेल्प से किसमें कन्वर्ट कर पा रहे हैं, रोटरी मोशन में, है ना। तो आपके पहिए क्या करेंगे, अब ये जो शाफ्ट रोटेट कर रही है ना, ये जो इसको बोल रहे हैं क्रैंक शाफ्ट, इसी शाफ्ट से इंजन की मेन शाफ्ट कनेक्ट हो जाती है, है ना, और हमको पावर मिलेगी कौन सी, मोशन कौन सी मिल जाएगी हमको, रोटरी मोशन, जिससे हमारे पहिए जो है घूमेंगे और हमारी गाड़ी आगे चलेगी। अब एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं यहाँ पे, एक क्वेश्चन यहाँ पर आप देखो जरा, यहाँ पर आप देखो मेन कंपोनेंट्स तो समझ में आ गए ना आप लोगों को, मेन कंपोनेंट्स है ना कि भाई सिलेंडर है, पिस्टन है, कनेक्टिंग रॉड है, क्रैंक है, और यू नो क्रैंक शाफ्ट है, इनलेट वॉल्व है, एग्जॉस्ट वॉल्व है। यस, अब यहाँ पर एक देखो ये एक पहिया लगा हुआ है इस क्रैंक शाफ्ट के ऊपर, इस क्रैंक शाफ्ट के ऊपर एक हैवी सा पहिया आप देख रहे हो। <coughs> ये जो व्हील यहाँ पर लगा हुआ है, ये जो व्हील यहाँ पर लगा हुआ है, है ना, इस व्हील को जरा ध्यान से देखो, ये व्हील का नाम क्या है और इसका काम क्या है, इस पहिए का नाम क्या है और इस पहिए का काम क्या है, मुझे चैट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में बताना ये पहिया क्यों लगा है यहाँ पे, है ना, इसका नाम क्या है, इस व्हील को हम बोलते क्या हैं और इसका काम क्या है, इसका फंक्शन क्या है, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। नेक्स्ट लेक्चर में आपको फिर मैं इसका आंसर बताऊंगा। चलो जी नेक्स्ट देख लेते हैं, ये हमारे कंपोनेंट्स के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब आप लोग ऑलरेडी बिना कहे कर ही देते हैं। चलिए नेक्स्ट है हमारा क्या, TDC and BDC AKTU exam में आया हुआ है 21-22 में, लास्ट टाइम ये आया था। You know TDC BDC होता क्या है, देखो भाई ध्यान से समझना, ध्यान से समझना। यहाँ पे एक बार मैं वापस जाना चाहूंगा, uh, इस वाली स्लाइड पे, है ना, यहाँ पे देखो एक बार फिर से। तो यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हैं, ध्यान से ऑब्जर्व कर रहे हैं इसको, तो पिस्टन ऐसे ऐसे मूव कर रहा है ये, तो पिस्टन यहाँ तक आएगा, फिर नीचे जाएगा, फिर ऊपर जाएगा, तो यहाँ पर आकर ऊपर आकर के पिस्टन रुकेगा एक बार, फिर नीचे जाएगा तो वहां भी रुकेगा, तो इस तरह से दो जगह रुकता है पिस्टन, और उसी बीच में ये ऐसे ऐसे मूव करता रहता है, है ना। पिस्टन यहाँ आ रहा है, है ना, यहाँ से नीचे जा रहा है और नीचे से फिर ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पर डेड हो गया पिस्टन, यहाँ पर आकर के डेड हो जाता है मतलब रुक जाता है, डेड हो जाता है मतलब रुक जाता है। और यहाँ पर भी क्या है, डेड हो जाता है पिस्टन आकर के, मतलब अपनी डायरेक्शन चेंज करता है, ऊपर से नीचे जाएगा, नीचे से ऊपर जाएगा। तो यहाँ पर दो डेड पोजीशन होती है पिस्टन की, है ना, दो डेड पोजीशन होती है, इसको बोलते हैं हम टॉप डेड सेंटर यानी कि टीडीसी, इसको हम बोलते हैं बॉटम डेड सेंटर यानी कि बीडीसी। एक बात सोच के बताना मुझे, एक बात सोच के बताना, बहुत सिंपल है, एक बात सोच के बताना, एक बार देखो इसको, तो जो पिस्टन है, है ना, ये पिस्टन ऐसे ऐसे मूव कर रहा है, तो यहां पर क्या लगा हुआ है, ये, ये है आपकी क्या, क्रैंक शाफ्ट, क्रैंक शाफ्ट। अब ध्यान से बताना मुझे, आप ध्यान से बताना कि ये पिस्टन जो है क्रैंक शाफ्ट से मैक्सिमम डिस्टेंस पे कब होगा, जब ये पिस्टन ऊपर था सबसे, है ना, और यहाँ पर सबसे नीचे है, तो इसी पोजीशन को तो क्या बोल रहे हैं हम, टीडीसी। तो जब पिस्टन सबसे ऊपर होता है, मैक्सिमम डिस्टेंस पे होता है, यानी कि जब पिस्टन क्रैंक शाफ्ट से, पिस्टन जब क्रैंक शाफ्ट से मैक्सिमम डिस्टेंस पर होता है, when you know piston is farthest away from the crankshaft, तो उसको बोला जाता है टॉप डेड सेंटर। और जब पिस्टन सबसे क्रैंक पास के पास, you know crank shaft के पास में होगा, तो यही तो पोजीशन होगी, है ना, उसको बोलेंगे हम बॉटम डेड सेंटर। जब पिस्टन बिल्कुल नीचे जा चुका है, that is bottom dead centre, बिल्कुल nearest, nearest to the crankshaft अगर है पिस्टन, तो क्या है, बॉटम डेड सेंटर। और जब पिस्टन एकदम ऊपर है तो उसको बोलते हैं हम top dead centre. I hope कि क्लियर हो गया आपको, है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, एनिमेशन के माध्यम से हमने आपको समझा दिया है। तो वही चीज यहाँ पर लिखी हुई है। देखो, top dead centre is what, TDC. It is the position of piston when it's, it is farthest away from the crankshaft, when it is farthest away from the crankshaft. जब पिस्टन की, जब पिस्टन कहाँ पर होता है, ये पिस्टन की वो पोजीशन है, टॉप डेड सेंटर पिस्टन की वो पोजीशन है जब piston you know farthest away from the crankshaft होता है। बहुत इजी लैंग्वेज मैंने लिखी हुई है। Bottom dead centre, bottom dead centre, it is the position of the piston when it is nearest to the crankshaft, जब ये बिल्कुल नियरेस्ट होता है। इस डायग्राम को आप बना सकते हो, बहुत सिंपल सा डायग्राम है, इससे भी सिंपल डायग्राम है आगे, इससे भी सिंपल डायग्राम है, है ना। तो ये तो जो एनिमेशंस हैं मैं समझाने के लिए आपको दिखाता हूं, बनाने के लिए नहीं। बनाने के लिए आपके लिए सिंपल डायग्राम आप ये वाला बना सकते हो, है ना। ये देखो जरा, एग्जाम में जब जाओगे ऐसे डायग्राम, लाइन डायग्राम इस तरह के बना के आना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो जी, तो एक बार फिर से यहाँ पे देखो जरा, इसका, इससे हमको और बहुत सारी चीजें समझ में आने वाली हैं, है ना। बस इस डायग्राम को और समझ लो, फिर आपका जो आईसी इंजन है आगे two stroke engine, four stroke engine, SI engine, CI engine, एकदम बिल्कुल एकदम हल्के लगने लग जाएँगे आपको। बहुत, बस थोड़ा सा दो मिनट यहाँ पे देंगे, है ना। चलो, वैसे तो मैंने आपको ये समझा दिया है, top dead centre bottom dead centre में कोई दिक्कत नहीं है। मैं इस डायग्राम को इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूं ताकि आपको आने वाले लेक्चर्स में बहुत ही एकदम बहुत हल्के लगने वाले हैं। चलो, तो देखो यहाँ पर ये एक सिलेंडर है, सिलेंडर के अंदर ये पिस्टन है, और ये पिस्टन जो है सिलेंडर के अंदर क्या करेगा, रेसिप्रोकेट करेगा। यस और नो देख ही चुके हैं आप एनिमेशन के अंदर। ये पिस्टन क्या करेगा, सिलेंडर के अंदर ऐसे ऐसे रेसिप्रोकेट करेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है टॉप डेड सेंटर, ये इसकी ऊपर वाली पोजीशन है, और ये है इसकी बॉटम डेड सेंटर, यानी कि पिस्टन क्या करेगा, टीडीसी से बीडीसी जाएगा और बीडीसी से टीडीसी जाएगा, बस यही करता रहेगा, टीडीसी से बीडीसी और बीडीसी से टीडीसी। एक बात मुझे बताना, एक बात मुझे बताना कि जब ये पिस्टन टीडीसी पर होगा, यानी कि टॉप मोस्ट पोजीशन पे होगा, तो यहाँ पर आप देखो ये क्रैंक है, ये सॉरी ये कनेक्टिंग रॉड है, ये क्या है, this is the connecting rod and this is what crank, ये क्रैंक है। आप मुझे एक बात बताओ, जब पिस्टन टॉप डेड सेंटर पे है तो ये जो क्रैंक है क्या ये वर्टिकल पोजीशन पे होगी, यस और नो? ये जो क्रैंक है ये वर्टिकल पोजीशन पे होगी, यानी कि ये जो थीटा है इस थीटा की वैल्यू कितनी होगी, जीरो होगी, यस और नो। जब पिस्टन एकदम, अ, क्रैंक, अ, जब पिस्टन टॉप डेड सेंटर पे है तो क्रैंक तो एकदम ऐसे हो जाएगी ना ये, यस और नो।
थीटा की वैल्यू कितनी है? जीरो है। अब जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की तरफ चलना स्टार्ट होगा तो ये जो क्रैंक जीरो डिग्री पे थी, ये इस तरह देखो यहाँ लिखा हुआ भी है, टीडीसी का मतलब है जीरो डिग्री, है ना। पिस्टन जब टीडीसी पर है तो क्रैंक का एंगल जीरो डिग्री है, तो जैसे ही पिस्टन नीचे की तरफ आना स्टार्ट होगा, टीडीसी से बीडीसी की तरफ जाएगा, तो ये क्रैंक जो है रोटेट करना स्टार्ट करेगी, यानी कि थीटा की वैल्यू बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी। और जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी आ जाएगा, जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी पहुंच जाएगा, तो मुझे बताना ये जो क्रैंक है क्या ये 180 डिग्री रोटेट कर जाएगी? बोलो यस और नो। जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी आ चुका है तो ये क्रैंक ऐसे थी, तो क्या ये 180 डिग्री रोटेट कर चुकी है? यस और नो? यस। इसी को हम बोलते हैं स्ट्रोक। इसी को क्या बोलते हैं हम? स्ट्रोक। आगे आएगा अभी स्ट्रोक क्या होता है, इसीलिए मैं पहले आपको समझा के चल रहा हूं। इसी को बोलते हैं स्ट्रोक, है ना। स्ट्रोक का मतलब समझ में आया आपको? What is the meaning of stroke? What is the meaning of stroke? Stroke का मतलब समझ में आ रहा है? जब पिस्टन कहां से कहां जाता है, टीडीसी से बीडीसी चला जाता है, या फिर इसका उल्टा भी कहें कि जब पिस्टन बीडीसी से टीडीसी चला जाता है तो उसको हम स्ट्रोक बोलते हैं। जैसे पिस्टन टीडीसी से बीडीसी गया, बताओ जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी गया तो हमने बोला कि पिस्टन का एक स्ट्रोक कंप्लीट हो गया। हमने क्या बोला कि पिस्टन का एक स्ट्रोक क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। एक सेकेंड, पिस्टन का एक स्ट्रोक कंप्लीट हो गया, है ना। जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी गया तो एक स्ट्रोक हो गया। Stroke is what? Movement of piston from TDC to BDC. Piston का टीडीसी से बीडीसी जाना या बीडीसी से टीडीसी जाना, that is called stroke, that is called stroke. एक बार मैं आपको दिखा देता हूं यहां पे, है ना, क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, स्ट्रोक क्या होता है। देखो यहां पे लिखा हुआ है क्या, stroke when piston moves from TDC to BDC. जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी मूव करता है तो उसको हम स्ट्रोक के नाम से जानते हैं। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं ये पिस्टन की कौन सी पोजीशन है, टीडीसी, और ये पिस्टन की कौन सी पोजीशन है, दिस इज बीडीसी। तो जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी जाता है तो हम कहते हैं कि एक स्ट्रोक हो चुका है, एक स्ट्रोक हो चुका है। या फिर हम ये भी कह सकते हैं जब पिस्टन बीडीसी से टीडीसी जाता है तो एक स्ट्रोक हो जाता है। तो वही चीज लिखी गई है, तो है ना। स्ट्रोक लेंथ क्या होता है भाई, जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी जाएगा तो कुछ तो डिस्टेंस कवर करेगा ना, तो टीडीसी और बीडीसी के बीच की जो डिस्टेंस होती है that is called stroke length, और इस लेंथ को हम एल से लिखते हैं, एल से लिखते हैं, स्ट्रोक लेंथ को हम एल से लिखते हैं। The it is the distance between TDC and BDC. TDC BDC के बीच के डिस्टेंस को हम किससे लिखते हैं, एल से लिखते हैं। आई होप कि आपको स्ट्रोक का मतलब समझ में आ गया होगा, स्ट्रोक क्या होता है, स्ट्रोक लेंथ क्या होती है, है ना। यहां पे एक बार और देख लेंगे आप लोग। यस, इस डायग्राम पे फिर से वापस आएंगे एक बार। तो मैंने बोला कि जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी आया, यहां पर लिख रहा था मैं, जब पिस्टन है ना टीडीसी से बीडीसी गया तो एक स्ट्रोक कंप्लीट हो गया। तो पिस्टन का जब एक स्ट्रोक कंप्लीट होता है, आप मुझे बता सकते हैं क्या कि क्रैंक कितना डिग्री रोटेट कर जाती है?
जब पिस्टन टीडी से बीडीसी गया तो एक स्ट्रोक पूरा हो गया, तो क्या क्रैंक 180 डिग्री रोटेट करेगी? बोलो यस और नो। यस, 180 डिग्री रोटेट करेगी। यानी कि ये जो क्रैंक है, ये क्रैंक यहां से घूम करके हाफ रिवॉल्यूशन कंप्लीट, वही आधा चक्कर मार दिया उसने 180 डिग्री का। अब पिस्टन जो है कहां से कहां चुका है, बी टीडी से बीडीसी, अब पिस्टन फिर से बीडीसी से वापस जाएगा टीडीसी, तो ये क्रैंक जो है 180 डिग्री से रोटेट करके 360 डिग्री तक चली जाए-, चली जाएगी। तो फिर से जो है जब पिस्टन नीचे से ऊपर गया तो क्रैंक फिर से 180 डिग्री रोटेट कर गई। तो हम ये कह सकते हैं कि जब पिस्टन का दूसरा स्ट्रोक हुआ है ना, जब सेकंड स्ट्रोक हुआ तो फिर से जो है क्रैंक 180 डिग्री रोटेट कर गई। हेलो, यस और नो बताइए। इसके बाद मतलब दो स्ट्रोक पूरे हो चुके हैं और क्रैंक कितना, दो, एक स्ट्रोक में 180 डिग्री, दो स्ट्रोक में कितना 360, बोलो यस और नो। तो पिस्टन के दो स्ट्रोक में, अ, एक, अ, you know one complete revolution यानी कि 360 डिग्री, कितना डिग्री रोटेट करेगी क्रैंक, 360। 360 का मतलब होता है one revolution of crank shaft. Piston के एक स्ट्रोक में क्रैंक 180 डिग्री रोटेट करती है, दो स्ट्रोक में 360, तो फोर स्ट्रोक में 720। बात समझ में आ रही है आपको कि भाई फोर स्ट्रोक इंजन होता है, एक टू स्ट्रोक इंजन होता है, है ना, टू स्ट्रोक इंजन होता है। तो टू स्ट्रोक में इंजन की साइकिल, you know जब इंजन की साइकिल दो स्ट्रोक में कंप्लीट हो जाती है, ऐसा कोई भी इंजन, ऐसा कोई भी इंजन जिसकी साइकिल पिस्टन के दो स्ट्रोक में कंप्लीट हो जाती है, और दो स्ट्रोक का मतलब है क्रैंकशाफ्ट 360 डिग्री रोटेट कर जाती है, यानी कि वन रिवॉल्यूशन कंप्लीट हो जाता है, ऐसे इंजन को हम टू स्ट्रोक इंजन के नाम से जानते हैं। स्ट्रोक समझ में आ गया आपको, स्ट्रोक लेंथ आपको समझ में आ गई। अब टू स्ट्रोक इंजन का मतलब समझ में आ गया कि जब इंजन की साइकिल पिस्टन के दो स्ट्रोक में, या फिर जब क्रैंक 360 डिग्री रोटेट कर जाती है, या मतलब क्रैंक जो है एक पूरा चक्कर लगा लेती है, साइकिल को कंप्लीट जब करती है, ऐसे इंजन को हम टू स्ट्रोक इंजन के नाम से जानते हैं। तो फोर स्ट्रोक का मतलब क्या होगा कि जब साइकिल फोर स्ट्रोक में कंप्लीट होगी, तो जब पिस्टन की एक साइकिल, सॉरी, जब इंजन की एक साइकिल पिस्टन के फोर स्ट्रोक में कंप्लीट होती है, रिपीट कर रहा हूं, जब इंजन की साइकिल पिस्टन के फोर स्ट्रोक में कंप्लीट होती है, या फिर हम कह सकते हैं कि भाई फोर स्ट्रोक का मतलब है जब क्रैंक जो है 720 डिग्री रोटेट करती है, 720 डिग्री का मतलब होता है दो, टू रिवॉल्यूशन, है ना, टू रिवॉल्यूशन। तो ऐसे इंजन को हम फोर स्ट्रोक इंजन के नाम से जानते हैं। आई होप कि आपको ये बात समझ आ गई होगी। चलो नेक्स्ट चलते हैं आगे, नेक्स्ट मूव करते हैं। अब आपको टीडीसी समझ में आ गया, बीडीसी आपको समझ में आ गया, स्ट्रोक समझ में आ गया, स्ट्रोक लेंथ आपको समझ में आ गई, है ना। नेक्स्ट आता है क्या, बोर। बोर क्या होता है, है ना, बोर क्या होता है, स्वेप्ट वॉल्यूम क्या होता है एंड क्लियरेंस वॉल्यूम क्या होता है। पांच मिनट में हमारा लेक्चर जो है फिनिश होने वाला है।
तो समझते हैं यहां पर बोर का मतलब क्या है। बोर का मतलब समझो जरा एक बार, बोर का मतलब समझो एक सेकेंड। यस, यहां पर आप देखो जरा इसमें, ये देखिए दिस वन, इसमें देखो ये जो पिस्टन है, पिस्टन है गोल गोल पिस्टन है कि नहीं है? तो पिस्टन है किसके अंदर? सिलेंडर के अंदर। तो सिलेंडर के अंदर का जो डायमीटर होता है, सिलेंडर के अंदर का जो डायमीटर होता है, या फिर ये कह लीजिए ये जो पिस्टन का डायमीटर है की बात है, ये जो पिस्टन का डायमीटर है दिस वन, ये जो डायमीटर है पिस्टन का, इसी को क्या कहते हैं हम लोग? बोर के नाम से जानते हैं। इसी को क्या बोलते हो? बोर बोलते हो। समझ में आई बात आपको? यस और नो। पिस्टन का जो डायमीटर होता है, पिस्टन का जो फेस का डायमीटर होता है, उसी को हम बोर बोलते हैं, है ना। तो यहां पर हम लिख सकते हैं क्या? यस, ये जो इसका डायमीटर होगा, यस, ये जो इसका डायमीटर होगा, this is known as bore. Piston का जो डायमीटर होता है, पिस्टन का जो डायमीटर होता है उसी को क्या बोलते हो? बोर बोलते हो। और इसको हम डी से रिप्रेजेंट करते हैं, inner diameter of the cylinder. Cylinder का जो अंदर का डायमीटर होता है, या फिर ये कह सकते हैं जो पिस्टन के फेस का डायमीटर होता है, उसी को हम बोर के नाम से जानते हैं। चलो जी नेक्स्ट देखते हैं क्या, स्वेप्ट वॉल्यूम। क्या? Swept volume. इस डायग्राम को देखो, ये सिंपल सिंपल डायग्राम बना करके आने हैं आपको। यहां समझाने के लिए मैं एनिमेशन यूज करता हूं, थ्री डी के डायग्राम यूज करता हूं, लेकिन आपको बनाने कौन से हैं? सिंपल डायग्राम बनाने हैं, ऐसे डायग्राम बनाने हैं आपको, ठीक है जी। चलो, तो ये कौन सी पोजीशन है पिस्टन की? टीडीसी, टॉप डेड सेंटर। ये कौन सी पोजीशन है? बीडीसी, बॉटम डेड सेंटर। अरे आपको रिवीजन भी होता चला जाएगा, एक बार video lectures अगर हमारा देखेंगे आप लोग, बाद में एग्जाम से पहले जस्ट रिवाइज कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। देखो अब ये सिलेंडर है, सिलेंडर के अंदर पिस्टन ऐसे ऐसे रेसिप्रोकेट करता है। अब मुझे जरा सोच के बताना कि यहां पर दो वॉल्व लगे हुए थे क्या? यस। यहां भी एक वॉल्व लगा हुआ था, यस। तो जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी जाएगा, जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी जाएगा तो इनलेट वॉल्व ओपन हो जाता है और इसके अंदर पूरा, जब पिस्टन बीडीसी आ चुका है, ये पिस्टन नीचे आ चुका है, तो इस सिलेंडर के अंदर तो एयर फ्यूल का मिक्सचर भर चुका है, पूरा सिलेंडर भरा हुआ है, पूरा सिलेंडर भरा हुआ है। अब ध्यान समझना, पूरा सिलेंडर भरा हुआ है। जब पिस्टन कहां पर है? बीडीसी पर है, समझना। जब पिस्टन बीडीसी पर है, तो जब पिस्टन बीडीसी पर है तो सिलेंडर पूरा भरा हुआ है। अब ये पिस्टन ऊपर की तरफ जा रहा है बीडीसी से टीडीसी। अब एक बात मुझे बताना, तो जब ये पिस्टन बीडीसी से टीडीसी जाएगा तो ये वाला वॉल्यूम स्वैप करेगा कि यस और नो? ये वाला volume, this one, this one जो मैंने हाईलाइट किया, जब पिस्टन बीडीसी से टीडीसी आया तो ये वॉल्यूम डिस्प्लेस हो चुका है, ये वॉल्यूम डिस्प्लेस हो चुका है। इसी को बोला जाता है स्वेप्ट वॉल्यूम, जिसको हम वीएस से डिनोट करते हैं। वी का मतलब वॉल्यूम, एस का मतलब स्वेप्ट वॉल्यूम। कितना वॉल्यूम स्वैप किया है ना, स्वैप।
तो कितना वॉल्यूम इस पिस्टन, भाई जब पिस्टन ऊपर जाएगा सिलेंडर में तो सिलेंडर का जो वॉल्यूम है ये स्वैप इतना हो जाएगा कि नहीं, इसी को बोला है स्वेप्ट वॉल्यूम। यानी कि टीडीसी और बीडीसी के बीच का जो वॉल्यूम होता है, है ना, इस सिलेंडर का कौन सा वॉल्यूम, जब पिस्टन बीडीसी पर है, ये पिस्टन का ये बीडीसी है, ये टीडीसी, तो इसके बीच में जो वॉल्यूम है that is called swept volume, है ना। तो वही लिखा है यहाँ पे कि स्वेप्ट वॉल्यूम को हम वीएस से रिप्रेजेंट करते हैं। And volume displaced by the piston as it travels through one stroke. अरे यार जब पिस्टन बीडीसी से टीडीसी जाएगा तो एक स्ट्रोक होगा कि नहीं होगा? सिंगल स्ट्रोक में कितना वॉल्यूम डिस्प्लेस किया, तो कितना वॉल्यूम डिस्प्लेस किया, इतना वॉल्यूम डिस्प्लेस किया, इतना वॉल्यूम स्वेप्ट किया, इसीलिए इसको डिस्प्लेसमेंट वॉल्यूम के नाम से भी जानते हैं, इसीलिए इसको हम डिस्प्लेसमेंट वॉल्यूम के नाम से भी जानते हैं और इसको हम वीएस से लिखते हैं। अच्छा, सिलेंडर का वॉल्यूम कितना होता है, क्योंकि हमको ये पता है कि इसकी लेंथ एल है और इसका डायमीटर कितना है, डी है। अगर आपको डायमी-, अगर आपको एरिया पता होता इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया, तो इसका वॉल्यूम कितना हो जाता है, V into L, बोलो यस और no, sorry area into L. अगर आपको इसका एरिया पता होता, एक सेकंड मैं रिपीट कर देता हूं, सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, cross sectional area into length, cross section area into length. तो हमको तो ये वाला वॉल्यूम निकालना है, यही तो स्वेप्ट वॉल्यूम है। तो स्वेप्ट वॉल्यूम कितना हो जाएगा, एरिया तो डायरेक्ट नहीं पता है, डायमीटर पता है, तो भैया एरिया कितना होता है आपका, pi by four D square, yes और नो, पाई आर स्क्वायर होता है कि नहीं, R in terms of radius लिखोगे तो पाई आर स्क्वायर, अगर हम डायमीटर टर्म्स में लिखें तो pi D square by four, तो कितना हो जाएगा pi by four D square into L. तो वही चीज तो मैंने यहां पर लिखी है, pi by four D square into L swept volume हो जाएगा। Are you getting my point, बोलो यस और no. Pi by four D square into L, L क्या है यहाँ पे, यहाँ पर देखो ना, ये, ये है इसकी लेंथ और ये है इसका डायमीटर, तो ये तो वॉल्यूम इजीली निकाल सकते हो यार, है ना, pi by four D square into L, ये स्वेप्ट वॉल्यूम हुआ। आप ये भी जानते हैं कि किसी किसी गाड़ी के अंदर एक इंजन होता है, सॉरी एक सिलेंडर होता है इंजन में, किसी में दो सिलेंडर भी होते हैं, तीन सिलेंडर भी होते हैं, आठ आठ सिलेंडर भी होते हैं। तो ये जो वॉल्यूम आपको मिला है ये तो एक ही सिलेंडर का मिला है ना, एक सिलेंडर का इतना है। मान लो उसके अंदर के सिलेंडर हैं तो इसमें हम के से और मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल इंजन का वॉल्यूम आ जाएगा, टोटल इंजन का वॉल्यूम मिल जाएगा। जैसे मान लो तीन सिलेंडर हैं तो इसको हम के की जगह यहाँ पर तीन रखेंगे, तीन सिलेंडर का, तीन सिलेंडर का जो है वॉल्यूम मिल जाएगा। आप देखते हैं जैसे पल्सर बाइक है तो उसका इंजन कितना है, मान लो 150 सीसी है। इसका मतलब क्या होता है, सीसी का मतलब होता है सेंटीमीटर क्यूब या क्यूबिक सेंटीमीटर, मतलब इसका जो वॉल्यूम है इसको बताता है ये। ये सीसी का मतलब होता है ये वॉल्यूम की यूनिट होती है, मतलब सीसी का मतलब है 200 सीसी, या फिर जैसे कार आती है 1200 सीसी में या 1600 सीसी में, इसका मतलब वो सीसी का मतलब है इसके अंदर कितना वॉल्यूम भरा हुआ है ये, है ना। तो जितना सीसी ज्यादा होगा यानी कि जितना वॉल्यूम ज्यादा होगा उतना इंजन उसका बड़ा होगा। बोलो यस और नो। इंजन का साइज बताता है basically CC, one, twelve hundred centimetre cube, मतलब उसका वॉल्यूम बढ़ गया है, यस और नो। जैसे 100 सीसी, 200 सीसी, तो जितना सीसी ज्यादा है यानी कि जितना सेंटीमीटर क्यूब ज्यादा, जितना वॉल्यूम ज्यादा होगा इंजन का साइज उतना ज्यादा होगा, उसकी पावर उतनी ज्यादा होगी। चलो आई होप कि आपको स्वेप्ट वॉल्यूम समझ में आ गया है। Now what is clearance volume, now what is clearance volume. अब आपने देखा कि भाई हमने यहाँ पे, अ, स्वेप्ट वॉल्यूम समझ लिया। स्वेप्ट वॉल्यूम क्या था भाई, जब ये पिस्टन, अभी सिलेंडर, ध्यान देना, सिलेंडर के अंदर पूरा वॉल्यूम भरा हुआ है और पिस्टन बीडीसी से टीडीसी आ चुका है, इतना वॉल्यूम ये स्वैप हो चुका है, है ना, ये वॉल्यूम स्वैप हो चुका है। अब सिलेंडर के अंदर कितना वॉल्यूम बचा, जब पिस्टन कहां पे है, जब पिस्टन, जब पिस्टन टीडीसी पर आ चुका है, तो जब पिस्टन टीडीसी पर आ चुका है तो सिलेंडर के अंदर यही तो वॉल्यूम होगा, है ना, इसी को बोला जाता है क्लियरेंस वॉल्यूम। इतना थोड़ा सा वॉल्यूम होता है ये, इसको रखना जरूरी है क्योंकि यहाँ पर अगर इस वॉल्यूम को खत्म कर देंगे तो पिस्टन जाकर के यहाँ नहीं टकरा जाएगा। तो यहाँ पर तो वॉल्व वगैरह होते हैं, है ना, सिलेंडर का हेड होता है, यहाँ वॉल्व वगैरह होते हैं, वॉल्व मैकेनिज्म होता है, वो सब डैमेज हो जाएगा, इसलिए पिस्टन को थोड़ा सा पहले रोक दिया जाता है, पिस्टन को यहाँ नहीं आने दिया जाता है। तो दो तरह के वॉल्यूम आपको देखने के लिए मिले, एक तो ये वाला वॉल्यूम है ना, और एक आपका ये वाला वॉल्यूम। इसको स्वेप्ट वॉल्यूम बोला, इसको हमने क्लियरेंस वॉल्यूम बोला। क्लियरेंस वॉल्यूम को हमने वीसी से लिखा और स्वेप्ट वॉल्यूम को हमने वीएस से लिखा। अब आप मुझे एक बात और बता सकते हैं यहाँ पे कि भाई मैक्सिमम वॉल्यूम का मतलब क्या होता है? मैक्सिमम वॉल्यूम कब होगा? जब पिस्टन यहां पर होगा तभी तो मैक्सिमम वॉल्यूम होगा सिलेंडर का, तो मतलब उसके अंदर ये क्लियरेंस वॉल्यूम भी है और यू नो स्वेप्ट वॉल्यूम भी है। तो हम ये लिख सकते हैं इसका टोटल वॉल्यूम कितना होगा, that is VC plus VS, है ना, VC plus VS, swept volume plus clearance volume, यही तो टोटल वॉल्यूम है जब पूरा भरा हुआ है। इसी को क्या लिख सकते हैं, वी मैक्सिमम, इससे ज्यादा थोड़ी ना हो जाएगा, दिस इज मैक्सिमम वॉल्यूम। और जब पिस्टन बीडीसी पर है, जब सॉरी टीडीसी पर आ चुका है, तो सिलेंडर के अंदर मिनिमम वॉल्यूम है, तो मिनिमम वॉल्यूम कितना हो जाएगा, V minimum that is equal to VC. बोलो यस और नो। इसके अंदर मिनिमम वॉल्यूम कितना होगा, क्लियरेंस वॉल्यूम, मैक्सिमम कितना होगा, दोनों का सम हो जाएगा। चलो जी आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टर्म आपको देखने के लिए मिलेगी, that is very important, which is called compression ratio. इस कंप्रेशन रेशियो को हम स्मॉल आर से रिप्रेजेंट करते हैं, that is very important term, that is very very important term. क्या होता है कंप्रेशन रेशियो, एक्सप्लेन मैंने कर दिया है आपको। देखो मैंने बोला था अभी आपको, मैंने बोला था कि जो टोटल वॉल्यूम है यानी कि जो मैक्सिमम वॉल्यूम है वो कितना है, वीसी यानी clearance volume plus swept volume divided by, divided by what, minimum volume, divided by what, यहां लिख देता हूं दोबारा से, स्पेस कम है, यहां पे लिख देते हैं। कंप्रेशन रेशियो का मतलब होता है maximum volume divided by minimum volume. तो मैक्सिमम वॉल्यूम कितना होगा, जब पूरा वॉल्यूम भरा होगा, यानी this one plus this one, यानी कि VC plus VS, clearance volume plus swept volume divided by minimum volume. Minimum volume कब होगा, ये वाला वॉल्यूम यानी कि क्लियरेंस वॉल्यूम, ये आ जाएगा आपका, यस और नो। तो मैक्सिमम वॉल्यूम और मिनिमम वॉल्यूम का जो रेशियो होता है that is called, that is called compression ratio, that is called compression ratio. इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो कि जब पिस्टन, बहुत ध्यान समझना आप जो लिखा हुआ है यहाँ पे वो समझाने की कोशिश कर रहा हूं, कि जब पिस्टन यहां पर है, कहां पर, बीडीसी पर है, तो पूरा वॉल्यूम इसका भरा हुआ है, बोलो यस और नो, सिलेंडर के अंदर पूरा वॉल्यूम भरा हुआ है। तो क-, अभी क्या होगा, वो जब ऊपर की तरफ जाएगा तो ये कंप्रेस होगा, इसके अंदर जो चार्ज भरा हुआ है क्या वो कंप्रेस होगा, तो पिस्टन अभी कहां पर है, बीडीसी पर है, अभी कंप्रेशन स्टार्ट नहीं हुआ है। तो जब ये पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की तरफ जाएगा तो क्या हो रहा होगा, कंप्रेशन हो रहा होगा। इतना सारा वॉल्यूम को इतना सा कर दिया, वॉल्यूम को क्या कर दिया, कंप्रेस कर दिया। तो कंप्रेशन से पहले कितना वॉल्यूम था, बिफोर कंप्रेशन। अरे बिफोर कंप्रेशन मतलब जब पिस्टन बीडीसी पर है तो कितना वॉल्यूम है, VC plus VS, total volume भरा हुआ है। तो बिफोर कंप्रेशन कितना वॉल्यूम है, before compression that is VC plus VS, volume before compression, compression से पहले कितना वॉल्यूम है, वीसी प्लस वीएस, यही तो मैक्सिमम वॉल्यूम है, यही तो मैक्सिमम वॉल्यूम है। और कंप्रेशन के बाद जब पिस्टन बीडी से टीडी से आ गया तो कंप्रेशन हो चुका है, कंप्रेशन के बाद कितना वॉल्यूम बचा, that is VC, है ना, clearance volume, volume after compression that is VC, that is VC. तो एक तरह से वीसी भाई VC plus VS upon VC, यानी कि total maximum volume divided by minimum volume का रेशियो क्या होता है, कंप्रेशन रेशियो। यानी कि compression ratio is nothing but you know it is the ratio of volume before compression to the after compression. Compression ratio R, it is defined as the ratio of volume before compression to the volume after compression. अब बताओ भूल सकते हो आप इसको? मुझे नहीं लगता आप भूल पाओगे, है ना। चलो जी, कंप्रेशन से पहले कितना वॉल्यूम था डिवाइडेड बाय कंप्रेशन के बाद कितना वॉल्यूम है। अब इसमें एक चीज और आपको याद रख सकते हैं, आगे नेक्स्ट पॉइंट आएगा भी आपका, you know SI engine, SI का मतलब होता है आपका पेट्रोल इंजन, है ना। एसआई का मतलब होता है स्पार्क इग्निशन, आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। एसआई का मतलब होता है स्पार्क इग्निशन, यानी कि पेट्रोल जिसके अंदर चलता है, इसके लिए जो कंप्रेशन रेशियो होता है that is six to ten, that is six to ten, छह से कितना होता है दस। अब जो आपका होता है सीआई इंजन, जिसको हम बोलते हैं कंप्रेशन इग्निशन, यानी कि जिसके अंदर डीजल चलता है, जिसके अंदर डीजल यूज होता है, यानी कि सीआई इंजन, डीजल इंजन, इसका कंप्रेशन रेशियो ज्यादा होता है, उसकी रेंज होती है sixteen to twenty two, yes और नो। तो ये हमारा आ, देखते हैं नेक्स्ट कुछ और बचा हुआ है, नो, आज के लेक्चर में इतना ही था। तो लेक्चर नंबर टू में हमने क्या डिस्कशन किया है, हमने डिस्कस किया है कि you know engine को, आईसी इंजन को हम कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं। There are number of ways जिसके हिसाब से आ, कई बेसिस हैं जिसके हिसाब से हम इंजन को क्लासिफाई करते हैं। उसके बाद हमने देखा number of you know main components of an IC engine, जैसे cylinder, piston, connecting rod, crank, crankshaft, inlet valve, exhaust valve, inlet manifold, exhaust manifold. These are some main components of an IC engine. और एक कंपोनेंट का नाम मैंने आपको बोला है, कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे, है ना, जो एक व्हील लगा था तो उस व्हील का नाम क्या है और उसका काम क्या है। और जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होने वाला है लेक्चर नंबर थ्री, इसमें हम बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर नंबर थ्री बीस नंबर का आया है लास्ट टाइम भी यहां से ट्वेंटी मार्क्स का, है ना, लेकिन आसान लगेगा अब आपको क्योंकि जो काम की चीज थी वो मैंने आपको समझाई है। अब आपको बस एक बार you know इसकी वर्किंग देखनी है हमको, किसकी, you know four stroke engine क्या होता है, फोर स्ट्रोक इंजन क्या होता है, है ना, working of four stroke SI engine, working of four stroke CI engine and SI CI में डिफरेंस क्या होता है, 20 नंबर का आया था यहाँ से, है ना, 20 20 मार्क्स का। अच्छा, यहाँ से कैसे क्वेश्चन बनता है? क्वेश्चन ये बनता है, explain the construction and working of four stroke SI engine. Four stroke के अंदर एक्चुअली फोर स्ट्रोक के अंदर एसआई इंजन होगा और फोर स्ट्रोक के अंदर सीआई इंजन में होगा, दोनों की वर्किंग ऑलमोस्ट सेम होती है। एक क्वेश्चन तैयार करोगे तो दूसरा क्वेश्चन अपने आप तैयार हो जाएगा अगर कायदे से पढ़ोगे, अगर अच्छे नोट्स पढ़ोगे तो चीजों को याद करना आसान है। तो बहुत ही बेहतरीन नोट्स मैंने यहाँ पर बनाए हुए हैं, and difference between SI and CI engine. अब ये नोट्स अगर आप चाहते हैं तो Gateway Classes का ऐप, जैसे कि मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, यू नो बहुत ही शानदार तरीके से आपको नोट्स मिलेंगे। लैंग्वेज जो है नोट्स की बहुत सिंपल मिलेगी, ऐसा नहीं कि बुक वाली लैंग्वेज आपको यहाँ पर नहीं मिलेगी, है ना। एकदम चीजें कॉम्पैक्ट होंगी, direct you know direct you know to the points होंगी, है ना। जितना जरूरी है उतना होगा और कोई भी टॉपिक आपका छूटेगा नहीं, है ना। तो Gateway Classes का ऐप यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया अपने मोबाइल में तो प्ले स्टोर पे जाइए, सर्च कीजिए Gateway Classes, या नीचे लिंक मिल जाएगा आपको ऐप का डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं लेक्चर नंबर थ्री में, तब तक के लिए थैंक यू, अपनी पढ़ाई करते रहें। Wish you very all the best, thank you.